चलिए अब हम क्लास वन का सब्जेक्ट Hindi Chapter 1 स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये जान, हम सभी ने देखा था बच्चों कि हमने केजी में जो हमने पढ़ा है वर्णमाला, स्वर और व्यंजन। वर्णमाला दो, दो प्रकार के होते हैं, एक स्वर और एक व्यंजन। सबसे पहले हम स्वर पढ़ते हैं। जो स-, स्वर जो है वो अ से आ तक होती है और व्यंजन क से ज्ञ तक होता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम स्वर पढ़ेंगे। अ, आ, इ, ई, उ, बड़ी उ, ऋषि, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अहा। ओके, अंग तक है। सबसे पहले अ से अनार, आ से आम, छोटी ई से इमली, बड़ी ई से ईख, छोटा उ से उल्लू, बड़ा से ऊन, ऋ से ऋषि, ऐ से एड़ी, ऐ से ऐनक, ओ से ओखली, औ से औरत, अंग से अंगूर। ये क्या है? स्वर, अ से अंग तक। अब उसी तरह है व्यंजन जो कि क से हमारा ज्ञ तक है, स्र भी है उसमें, इसको भी उसी तरह से हम पढ़ेंगे। क से कबूतर, ख से खरगोश, ग से गधा, घ से घड़ी, अंग से कुछ नहीं। ये हमारा क्लास केजी में जो हमने पढ़ा था वही पहले हमें इसको रिवीजन करना है। इसके बाद हम आते हैं चैप्टर थ्री, बिना मात्रा वाले शब्द। बिना मात्रा वाले शब्द हमने क्लास केजी में भी पढ़ा है बच्चों, उसी को हमें रिपीट करना है फिर से। एक वन चैप्टर में यही आपका, जैसे दो अक्षर वाले शब्द, तीन अक्षर वाले शब्द और चार अक्षर वाले शब्द जो कि बिना मात्रा वाले शब्द हैं। सबसे पहले हम दो अक्षर वाले शब्द जानेंगे। जिस तरह की मैंने पहले ही आपको बताया है कि अक्षरों को जोड़ के शब्द बनता है। जैसे दो अक्षरों को जोड़ने से शब्द बनता है, जैसे ब प्लस स बन गया बस, फ प्लस ल बन गया फल। अब मैं इसको पढ़ के बताती हूँ आपको। दो अक्षर वाले शब्द, ज ल जल, ज ब जब, त न तन, छ त छत, र स रस, न ल नल, क ब कब, ध न धन, ख त खत, द स दस। ये क्या है? बिना मात्रा वाले शब्द जो कि दो अक्षरों से मिलकर बना है। इसी का नीचे दिया हुआ है अक्षर जोड़कर शब्द बनाए। न प्लस भ, इसको आपको उसी तरह से लिखना है। नभ, न भ नभ, क प्लस स, क स कस, प प्लस थ, प थ पथ। इसी ये जो दिए हुए हैं नीचे, ये सारे खाली स्थान जो है इसको आपको कंप्लीट करना है। उसी तरह तीन अक्षर वाले शब्द भी हैं। तीन तीन अक्षरों से मिलके जो शब्द बनता है वह तीन अक्षर वाले शब्द कहलाते हैं। जैसे पिक्चर में यहाँ दिया हुआ है क प्लस म प्लस ल बन गया कमल, म प्लस ट प्लस र क्या बन गया मटर। उसी तरह मैं आगे और मैं आपको बताती हूँ पढ़ के।
ध्यान से सुनेंगे। फ स ल फ़सल, शहर शहर, पवन पवन, झपक झपक, इधर इधर, महल महल, नगर नगर, भवन भवन, नमक नमक, उधर उधर। ये क्या है हमारे तीन अक्षर वाले शब्द। इसी के नीचे दिया हुआ है खाली स्थानों में सही अक्षरों को भरें। बीच में गैप दिया हुआ है जो खाली स्थान है, इसको हमें पढ़ करके खाली स्थान को कंप्लीट करना है। जैसे न डैश न लिखा हुआ है तो इसमें हम क्या करेंगे, न बीच में क्या आ जाएगा, म, फिर न, क्या बन गया, नमन। म ह क क्या बन गया, महक। म ग र मगर, ग ग न गगन, प ल क पलक, ल प क लपक। इसी तरह से हम सभी को कंप्लीट कर लेंगे। ये हो गया हमारे तीन अक्षर वाले शब्द। अब हम आते हैं चार अक्षर वाले शब्द पे। चार अक्षर वाले शब्द भी वही हैं जो कि चार अक्षरों से मिलके बना है, जैसे क प्लस ट प्लस ह प्लस ल, क्या बन गया, चारों को मिला के कटहल। थ प्लस र प्लस म प्लस स, चारों को मिलाया तो क्या बन गया शब्द, थर्मस। उसी तरह से हम पढ़ेंगे अजगर अजगर, झटपट झटपट, बचपन बचपन, बरगद बरगद, अदरक अदरक, करवट करवट, झटपट झटपट, पचपन पचपन, कसरत कसरत, शबनम शबनम। ये क्या है, चार अक्षर वाले शब्द। इसी के नीचे दिया हुआ है खाली स्थानों में सही शब्द को भरें। यहाँ दो ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से जो सही है उसको हमको खाली स्थान में भरना है। जैसे क नटखट डैश चल, यानी नटखट झटपट चल, तो यहाँ हम क्या लिखेंगे, झ ट प ट, क्या बन हो गया, झटपट, यानी नटखट झटपट चल। ख थर्मस भरकर घर चल, यहाँ क्या हम लिखेंगे, थर्मस। उसी तरह ग नंबर गड़बड़ मत कर, ये गड़बड़ यहाँ पे हम राइट करेंगे, गड़बड़ मत कर। फिर है टमटम पर चढ़ कर चल, यहाँ क्या राइट करेंगे हम, टमटम, टमटम, टमटम पर चढ़ कर चल। इस तरह से खाली स्थान हम कंप्लीट कर लेंगे। अब है ये चित्रों के सही नाम पर टिक लगाएँ। यहाँ पे चित्र बने हुए हैं, वहाँ पे दो नाम लिखे हुए हैं, एक सही है और एक गलत है। जो सही है उसमें क्या करना है, हमको बॉक्स में करेक्ट आंसर लगाना है, टिक का निशान लगाना है। जैसे क्या पिक्चर बनी हुई है, मटर, यहाँ क्या लिखा हुआ है, मटर और कमल, तो क्या सही है, मटर, क्योंकि यहाँ पिक्चर किसकी दी हुई है, मटर का, तो हम मटर में टिक करेंगे। उसी तरह से क्या बना हुआ है, बस, यहाँ लिखा हुआ है बस और घर, तो हम किसमें टिक करेंगे, बस में।
उसी तरह से ये घर का पिक्चर बना हुआ है, लेकिन क्या दिया हुआ है? छत। तो यहाँ जग लिखा हुआ है और छत लिखा हुआ है। तो करेक्ट आंसर क्या हुआ हमारा? छत। तो हम छत में टिक करेंगे। उसी तरह ये बना हुआ है बरगद या फिर बर्तन। तो पिक्चर किसकी है? बरगद की। तो यहाँ क्या सही हुआ? बरगद। तो हम बरगद में टिक करेंगे। उसी तरह से ये पिक्चर बनी हुई है आपकी अदरक की। तो हम किसमें टिक करेंगे? अदरक में। यहाँ पे अजगर भी लिखा हुआ है, लेकिन करेक्ट आंसर हमारा क्या है? अदरक। उसी तरह से यहाँ पे कलश बना हुआ है, यहाँ सड़क भी लिखा हुआ है और कलश भी, लेकिन सही आंसर क्या है इसका? कलश। तो हमें किसमें टिक करना है सही? कलश में। ये है हमारा फर्स्ट चैप्टर, जिसमें कि हमने स्वर और व्यंजन पढ़ा और साथ में हमने बिना मात्रा वाले शब्द पढ़े, जिसमें कि दो अक्षर वाले शब्द आए हमारे, दो अक्षर वाले शब्द, तीन अक्षर वाले शब्द और चार अक्षर वाले शब्द। अब इसमें आपका होमवर्क यह है कि आप ये सही चित्रों के टिक लगाएं, चित्र भी बनाएं और सही चित्र वाले जो नाम लिखे हुए हैं उस पर आप टिक लगाएं। खाली स्थान भरना है आपको लिख करके, और तीन अक्षर वाले शब्द पांच लिखें और दो अक्षर वाले शब्द पांच लिखें। इस तरह से आप लिख कर और इन्हें लर्न करें। ओके बच्चों, ये आपका फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हो गया।